नमस्कार स्टूडेंट्स, हम Bsc 1st year की physical chemistry पढ़ रहे थे। इस physical chemistry में मैं आप लोगों को यूनिट 5th chemical kinetics से स्टार्ट करवा रखी है। उसका मैंने एक वीडियो लेक्चर बना दिया है, आप लोग उसको देख लीजिए। उस वीडियो लेक्चर्स में हमने chemical kinetics की डेफिनेशन स्टडी की थी और रिएक्शन का रेट स्टडी किया था कि रेट की डेफिनेशन क्या होती है, हमने वो स्टडी किया था, उसकी यूनिट देखी थी। आज मैंने उसमें लास्ट में जो आपको पोर्शन बताया था स्टोइकियोमेट्रिक फॉर्म में इक्वेशंस लिख के उनके रेट को हम कैसे डिफाइन करते हैं, वो मैंने आप लोगों को बता दिया। आज हम उसी के बेस पे पहले न्यूमेरिकल्स स्टडी करेंगे और उसके बाद मैं आप लोगों को फैक्टर अफेक्टिंग स्टडी कराऊंगी, रिएक्शन के रेट को इफेक्ट करने वाले फैक्टर्स स्टडी करेंगे। चलो, Bsc 1st year की physical chemistry, ये चैप्टर आपका ऐसा है कि जो आपके हर कंपटीशन एग्जाम में आता ही आता है, इसीलिए स्टूडेंट्स इसकी बेसिक नॉलेज होना बहुत जरूरी है। और ये चैप्टर ऐसा भी है जो आपने 12th में भी इसको स्टडी किया था, इसलिए समझना आसान होता है। Chemical kinetics, ये यूनिट आपकी 5th है। इसमें मैं आप लोगों को पहले न्यूमेरिकल कराऊंगी। देखो, मैंने आपको कहा था स्टोइकियोमेट्रिक फॉर्म में जैसे आपके पास कोई एक रिएक्शन है, मैं पहले बता देती हूँ, A plus 2B, इससे हमारे पास प्रोडक्ट बना 3C। अब इस रिएक्शन में आपसे कोई ये पूछे कि A के डिसअपियरिंग रेट क्या होगा, B का डिसअपियरिंग रेट, C का फॉर्मेशन रेट, और रिएक्शन का रेट किस तरीके से आप डिफाइन करोगे। तो देखो, डिसअपियरिंग रेट A क्या होगा भाई, कंटिन्यू कंज्यूम हो रहा है, इसलिए कैसा साइन लगाओगे आप, माइनस साइन लगाओगे। माइनस किसकी कंसंट्रेशंस, ए की कंसंट्रेशंस में changes upon time duration, dA upon dt। Clear? वैसे ही डिसअपियरिंग ऑफ Disappearing rate of B, ये भी क्या होगा, कंटिन्यू कंज्यूम हो रहा है इसीलिए माइनस साइन आएगा, माइनस डी बी की कंसंट्रेशन में changes upon time duration. Formation rate of C, ये क्या होगा, ये कंटिन्यू बन रहा है इसीलिए कंसंट्रेशंस कंटिन्यू इंक्रीज हो रही है, इसलिए हम कैसा साइन लगाएंगे, प्लस का। प्रोडक्ट की फॉर्म में जब भी हम रिएक्शन के रेट को लिखेंगे प्लस साइन यूज करेंगे, और रिएक्टेंट की फॉर्म में जब भी हम रेट को लिखेंगे माइनस साइन यूज करेंगे, प्लस dC upon dt। अब आपसे पूछा जाए कि रिएक्शन का रेट कैसे डिफाइन करोगे आप, rateofreaction. अब देखो रिएक्शन का रेट ए जितना डिसअपियर हो रहा है बी उससे डबल डिसअपियर हो रहा है, मींस बी का रेट डिसअपियरिंग जो रेट है वो ए से डबल है। तो रिएक्शन का रेट हम कैसे निकालेंगे कि इसका हाफ हो जाएगा, बी का डिसअपियरिंग रेट से हाफ रिएक्शन का रेट होगा, क्योंकि ए का एक और बी के दो मॉलिक्यूल आपस में मिलके रिएक्शन बना कर रहे हैं, इसीलिए रेट बी के रेस्पेक्ट में जो रेट है वो उसके रेट का रिएक्शन का रेट क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। तो आप कैसे लिखोगे, minus d A upon d t किसके इक्वल होगा, minus half d B upon d t किसके इक्वल होगा। अब देखो सी कितने बन रहे हैं, तीन मॉलिक्यूल बन रहे हैं, तो फॉर्मेशन रेट यहां पे ट्रिपल हो गया, तो क्या होगा 1/3 dC upon dt। इस फॉर्मूले का यूज करके अब हम न्यूमेरिकल करेंगे, ये फॉर्मूला यूज करके अब हम न्यूमेरिकल करेंगे। देखो पहला न्यूमेरिकल है, आपको एक नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की रिएक्शन दे रखी है जिससे अमोनिया फॉर्म हो रहा है। फर्स्ट न्यूमेरिकल है आपका, the reaction between hydrogen and nitrogen according to following.
following. क्या होगा? N2 plus 3H2, ये रिएक्शन करके 2NH3 form कर रहे हैं। ये भी गैस फॉर्म में, ये भी गैस, इससे तो हमें कोई वैसे भी लेना देना नहीं। ये रिएक्शन दी हुई है, आपको निकालना है N2 H2 disappearing rate, NH3 formation rate और डिफाइन करना है रिएक्शन रेट। आपको N2 और H2 disappearing rate, ammonia formation rate और रिएक्शन के रेट को डिफाइन करना है। देखो अभी मैंने आप लोगों को बताया था डिसअपियरिंग रेट ऑफ N2 क्या होगा, माइनस डी N2 की concentration upon dt। Disappearing rate of H2 क्या होगा, माइनस dH2 upon dt। और थर्ड क्या है, फॉर्मेशन रेट ऑफ NH3, ये क्या होगा, प्लस dNH3 upon dt। यहां तक सिंपल है। अब आता है रिएक्शन का रेट। रिएक्शन का रेट क्या होगा, देखो जो ये स्टोइकियोमेट्रिक नंबर है उससे उनको डिवाइड कर देते हैं। क्या याद रखोगे, जो आगे स्टोइकियोमेट्रिक नंबर है उससे उसके रेट को डिवाइड कर दिया जाता है। फॉर्मेशन रेट हुआ तो उसके फॉर्मेशन रेट को उसके स्टोइकियोमेट्रिक नंबर से डिवाइड कर देना। अब तो रिएक्शन का रेट क्या हो गया, rateofreaction किसके इक्वल होगा, डिसअपियरिंग रेट ऑफ N2 के इक्वल होगा, means minus d N2 upon dt।
Disappearing rate of H2 का 1/3 पार्ट होगा, equal to -1/3 dH2 upon dt। और फॉर्मेशन रेट ऑफ अमोनिया का 1/2 होगा, तो 1/2 dNH3 upon dt। ये न्यूमेरिकल आपका कंप्लीट हो गया। यहां तो हमें कोई डाटा दिया हुआ नहीं था, इसलिए आपका न्यूमेरिकल कंप्लीट हो गया। अब हम अगला न्यूमेरिकल करते हैं जिसमें हमें कोई एक डाटा दिया हुआ है। देखो, एक कोई रिएक्शन दी हुई है, उस रिएक्शन में किसी के डिसअपियरिंग रेट दे दिया हमें। एक रिएक्शन है, second question, A2 plus B2 से 2AB बना, ये एक जनरल रिएक्शन है। इस रिएक्शन में B2 के डिसअपियरिंग रेट ऑफ B2 ये इक्वल टू दिया है 10⁻² mole litre inverse second inverse, ये दिया हुआ है। हमें निकालना है AB के फॉर्मेशन रेट। क्या कैलकुलेट करना है हमें? AB का formation rate. Calculate AB formation rate. देखो क्या होगा। सबसे पहले हम रिएक्शन का रेट निकालते हैं। Rate of reaction किसके इक्वल होगी? A2 के डिसअपियरिंग रेट के इक्वल होगी minus dA2 upon dt। Rate of disappearing rate of B2 के इक्वल होगी minus dB2 upon dt, और AB के फॉर्मेशन रेट का हाफ होगी, AB के फॉर्मेशन रेट का हाफ होगी।
क्लियर? हमें क्या डाटा दिया हुआ है? हमें दिया गया है ये वाला डाटा, B2 के डिसअपियरिंग रेट दिया हुआ है 10⁻⁻²। हमें क्या निकालना है? ये वाला डाटा, AB के फॉर्मेशन रेट निकालना है। करो, क्या रिलेशन है? Minus dB2 upon dt, minus sign सिर्फ कंसंट्रेशन जो डिक्रीज हो रही है उसके लिए है, इसलिए इस माइनस का कोई लेना देना नहीं। इक्वल टू है 1/2 dAB upon dt। हमें क्या निकालना है? ये वाला, इस 2 को आप इधर भेज दो, क्या होगा? 2 into dB2 upon dt किसके इक्वल हुआ? dAB upon dt। ये क्या दिया हुआ है आपको? ये दिया 10⁻² mole litre inverse second inverse। तो आपके पास क्या हो गया? 2 into 10⁻² ये इक्वल टू हुआ dAB upon dt। Unit क्या आएगी? वही यूनिट आएगी same, mole litre inverse second inverse. अब हम एक और न्यूमेरिकल करते हैं। एक न्यूमेरिकल है, एक जनरल इक्वेशन दी हुई है, वो ये थर्ड न्यूमेरिकल। हमें एक जनरल इक्वेशन दी हुई है, जनरल इक्वेशन है a plus 2b से 3c बन रहा है। इसमें आपको a के डिसअपियरिंग रेट दिया हुआ है, disappearing rate A is equal to 10⁻⁻⁵ mole litre inverse second inverse। ये आपको दिया हुआ है। आपको क्या निकालना है? आपको निकालना है कैलकुलेट पहला डिसअपियरिंग rate of B, और दूसरा हमें कैलकुलेट करना है फॉर्मेशन रेट ऑफ सी, और तीसरा हमें कैलकुलेट करना है rateofreaction. इसमें सारे कंसेप्ट आपके इसी न्यूमेरिकल में आ गए। इसको आप ध्यान से देखो हमें क्या क्या कैलकुलेट करना है। ये इक्वेशन है, इस इक्वेशंस में डिसअपियरिंग रेट ऑफ ए ये क्या है, minus d A upon d t, और ये वैल्यू हमें दी हुई है 10⁻⁵ mole litre inverse second inverse. Disappearing rate क्या है, minus dB upon dt, ये हमें निकालना है। फिर हमें क्या निकालना है, फॉर्मेशन रेट ऑफ सी, ये क्या होगा, प्लस का dc upon dt, ये भी हमें निकालना है। और हमें निकालना है rateofreaction. सबसे पहले हम rateofreaction की फॉर्म में लिखेंगे इसको। देखो मैं यहां से हटा देती हूं। क्या होगा rate of reaction? Rate of reaction होगा ए के डिसअपियरिंग रेट के इक्वल होगा minus d A upon d t. B के डिसअपियरिंग रेट का हाफ होगा minus 1/2 dB upon dt, और सी के फॉर्मेशन रेट का 1/3 होगा। सी के फॉर्मेशन रेट का 1/3 होगा, 1/3 dC upon dt। Clear यहां तक?
अब हमें क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है dA upon dt कितना, 10⁻⁵। यही हमारा क्या होगा, rate of reaction होगा। rate of reaction आपका किसके इक्वल हुआ, माइनस dA upon dt, और ये हमें दिया हुआ है 10⁻⁵ mole litre inverse second inverse. Means हमारी रिएक्शन का रेट तो आ गया हमारे पास 10⁻⁵ mole litre inverse second inverse. अब हम बात करते हैं डिसअपियरिंग रेट ऑफ बी। देखो इसको मैं इरेज कर दूं। अब हम रिलेशन, क्योंकि हमें हमारे पास डाटा क्या है, किसका डाटा है, हमारे पास केवल ये डाटा है, तो मैंने इसको और इस रिलेशन को यूज किया, किस क्या कैलकुलेट करने के लिए, बी का डिसअपियरिंग रेट कैलकुलेट करने के लिए। करो minus dA upon dt, minus sign तो यूज करो या मत करो, कोई मतलब नहीं है इस साइन का, क्योंकि ये साइन सिर्फ ये बता रहा है कि कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है या कंसंट्रेशन इंक्रीज हो रही है। तो dA upon dt किसके इक्वल हुआ, 1/2 dB upon dt। ये हमें दिया हुआ है, ये हमें निकालना है। इस 2 को आप यहां ले जाओ तो आपके पास क्या बन जाएगी इक्वेशंस, इक्वेशन बनेगी 2 into dA upon dt, ये इक्वल टू आया dB upon dt। ये क्या है बेटा, ये है 10⁻⁵ mole litre inverse second inverse. वो वैल्यू यहां पुट कर दो, वैल्यू पुट करो 2 into 10⁻⁵ mole litre inverse second inverse क्या आ जाएगा आपका, dB upon dt। Means disappearing rate of B ये हमारे पास आ गया 2 into 10⁻⁵ mole litre inverse second inverse. अब हमें निकालना है फॉर्मेशन रेट ऑफ सी। तो अब हमारे पास आपकी इच्छा है इस डाटा को यूज कर लो या इस डाटा को यूज कर लो, कोई भी आप या इस डाटा को यूज कर सकते हो, आपकी इच्छा है। अब आपके पास तीन डाटा आ गए, उन तीन डाटाओं का यूज करके हमें क्या निकालना है, फॉर्मेशन रेट ऑफ सी।
निकालो। आपके पास रिलेशन था rateofreaction, ये इक्वल टू था minus dA upon dt, ये इक्वल टू था minus dP upon dt 1/2, और ये इक्वल टू था 1/3 dC upon dt। हमें क्या निकालना है? ये निकालना है। हमारे पास ये डाटा भी है, ये डाटा भी है और ये डाटा भी है। हम कोई भी दो रिलेशंस यूज करके dC upon dt calculate कर सकते हैं। मैंने ये दोनों डाटा यूज किए क्योंकि आसान ये दोनों या इन दोनों का कैलकुलेशन है। यहाँ तो 1/2 फिर से आ जाएगा तो आप डिफिकल्टी हो जाएगी। आप आसान चीज करो जहां आसानी से हो जाएगी। माइनस यूज नहीं करूंगी, dA upon dt, ये रिलेशन किसके इक्वल है? 1/3 dC upon dt। ये वैल्यू निकालनी है, ये मेरे पास है, ये कितनी है? 10⁻⁵ mole litre inverse second inverse। आप लोग जो गलती करते हो वो ये गलती करते हो, इसको पूरे को मान लेते हो। नहीं, आप ध्यान से देखोगे रिएक्शन के रेट में हम 1/3 यूज करेंगे, लेकिन फॉर्मेशन रेट तो आपका क्या होगा? dC upon dt। Formation rate क्या होगा? dC upon dt। Formation rate आपका 1/3 dC upon dt नहीं होगा। आप जो मिस्टेक करके आओगे वो यही करके आओगे कि ये 1/3 यहीं पे लगा हुआ रहेगा। नहीं, फॉर्मेशन रेट तो जो है वो ए के डिसअपियरिंग रेट से ट्रिपल टाइम है, क्योंकि ए का एक कंज्यूम होता है तब सी के 3 बनते हैं। तो सी के रेस्पेक्ट में जो फॉर्मेशन रेट है वो तो ट्रिपल है, लेकिन रिएक्शन का रेट जो है वो क्या होगा? सी के 3 बन रहे हैं, लेकिन बन किससे रहे हैं? ए से बन रहे हैं, तो वो ए के ऊपर डिपेंड करना। क्लियर यहां तक ये ध्यान रहेगा। तो अब हम निकाल रहे हैं dC upon dt, formation rate निकाल रहे हैं, तो क्या आ जाएगा? 3 into dA upon dt। dA upon dt की वैल्यू हमारे पास है 10⁻⁵ mole litre inverse second inverse। तो आपके पास dC upon dt की फॉर्मेशन रेट आ गई 3 into 10⁻⁵ mole litre inverse second inverse। इस टाइप के क्वेश्चंस आप लोगों को बहुत सारे कंपटीशन एग्जाम में भी आप लोगों से डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। तो ये वाला इसका कितना आंसर आएगा? 3 into 10⁻⁵ mole litre inverse second inverse. Clear यहां तक? अब हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर्स में जो है वो स्टडी करेंगे factors affecting reaction rate. Thank you students.